तो हाई अबरिवर्वन वेलकम वेक मैं यूटूब चैनल सश्टी चार्मिंग कैसी हो आप सब आप सब आप सब बहुत ही अच्छी होंगे तो आज मैं आपके साथ मामा अर्थ विटामिन C डेली गलो फेस क्रीम कर रिव्यू करने वाली हूँ अगर आप मामा अर्थ की विटामिन C डेली गलो फेस क्रीम लेना चाहते हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही काम आने वाली है क्योंकि मैं इस वीडियो में आपको सारी इंफोर्मेशन डेल में देने वाली हूँ तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम बात करेंगे इसकी पैकेजिंग तो यह कुछ इस तरीके से ट्यूब पैकेजिंग में आती है और इसके ऊपर एक मामा अर्थ की ब्राडनिंग मिल जाएगी जैसे कि आप देख रहे हैं और इसका मैन इंग्रीडि इसे एक क सब्स्क्राइब टायप मेज सब्सक्स करते हैं और इसके सार्षा के सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब करेंगे. आपके skin जो भी हो आप इसे यूज कर सकते हैं अगर मैं product की बात करूँ तो ये 50 gram की packaging है और इसे कहीं से भी आप purchase कर सकते हैं online ये आपको easily मिल जाएगी चलिए तो अब इसका मैं texture भी दिखा देती हूँ आपको इसको मैंने बहुत ज़्यादा use कर लिया है तो इसमें थोड़ा ही बहुत होगा तो ये देखिए बहुत अच्छे तरीके से absorb हो जाती है इसकिन में मैंने थोड़ी सी ज़्यादा निकाल ली तो ये कुछ वाइट कलर का इसका texture रहता है और इसके खुझप भी मुझे बहुत ही अच्छी लगती है और इससे आप अगर use करेंगे तो इसकिन को ये करेगी इसकिन को hydrate करेगी और ये इसकिन में एक natural glow एड करेगी और बहुत ज्यादा नहीं मैं बोल सकती पर ये इसकिन में एक white cast छोड़ती है हलका सा इसे लगाने के बाद एक natural सी whiteness इसकिन पर आ जाती है इसे face dry नहीं होता है अब तो गर्मियों का सीजन है तो ये बहुत ही अच्छी है perfect dry skin वालों के लिए और oily skin वालों के लिए तो है ही अच्छी अगर सदियों का सीजन है तो आप क्या करें कि dry skin वाले जो है वो cold cream लगा के इसको apply कर सकते हैं और गर्मियों के सीजन में आपको कुछ apply करने का जरूरत नहीं है आप इसको directly apply करें एक्दम west रहेगी और इसके बाद आपको कोई भी क्रीम apply करने की जरूरत नहीं पड़ेगी आप इसे डेली भी यूज कर सकते हैं अगर आप पॉल इस गोइंग है कहीं भी आप जा रहे हैं तो आप इसे apply कर सकते हैं और इसे लगाने के बाद एक हलका सा fairness आपके face पे देखने को मिलेगा तो यह मेरे साथ से बिलकुल परफेक्ट क्रीम है और वीडियो में इतना ही मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए वाई वाई टेक क्यार